नमस्कार, एनाटॉमी के बेसिक कॉन्सेप्ट पर बेस्ड इस नए लेक्चर में अब हम बात करेंगे ऑसिफिकेशन के पैटर्न पर। तो हम समझने का प्रयास करेंगे बोन्स के ऑसिफिकेशन के पैटर्न को। इस आधार पर बोन्स को दो तरीके से हम डिवाइड करते हैं, मेम्ब्रेनस टाइप, कार्टिलेजिनस टाइप या फिर दोनों ही तरीके की बोन्स। इस तरीके से बोन्स को क्लासिफाई करने का तरीका डेवलपमेंटल क्लासिफिकेशन कहलाता है। मेम्ब्रेनस बोन जो कि मेम्ब्रेन्स में ऑसिफाई होती हैं, ये मेसेनकाइमल कंडेंसेशन के द्वारा डिराइव्ड होते हैं। इसमें स्कल के वॉल्ट और फेशियल बोन्स को शामिल किया गया है। जब हम बात करते हैं कार्टिलेजिनस बोन की, तो ये कार्टिलेजेस से ऑसिफाई होते हैं। ये पहले से बने हुए कार्टिलेजिनस मॉडल्स पर ऑसिफिकेशन के बाद डेवलप होते हैं। बोन्स ऑफ लिम्स और वर्टिब्रल कॉलम इसके एग्जाम्पल्स हैं। इसके अलावा मेम्ब्रेनो कार्टिलेजिनस बोन्स जो कि दोनों ही तरीके से डेवलप होते हैं, इसको हम थोड़ा बेहतर तरीके से समझने के लिए एक इमेज की मदद लेंगे और उसके बाद हम समझने की कोशिश करेंगे। यहां पर हम देख सकते हैं cells from cranial neural crest, somite या लेटरल प्लेट मेसोडर्म। ये एम्ब्रियोलॉजिकल ओरिजिन के समय की बात है। वहां के जो सेल्स होते हैं वो कंडेंस्ड होकर के यानी मेसोनकाइमल कंडेंसेशन के बाद मेम्ब्रेनस ऑसिफिकेशन होता है। इसमें आप देखेंगे ऑस्टियोब्लास्ट डिफरेंशिएट होकर के बोन के मैट्रिक्स को फॉर्म करते हैं। आप देख सकते हैं किस तरीके से होंगे मेम्ब्रेनस ऑसिफिकेशन का पैटर्न। जब हम देखते हैं कार्टिलेजिनस बोन के बारे में तो आप देखिए यहां पर कार्टिलेजिनस एनालॉग पहले से डेवलप होता है, उसमें धीरे धीरे करके ऑसिफिकेशन होता है और आप इस मॉडल को इस तरीके से समझ सकते हैं कि पहले से ही कार्टिलेजिनस एक मॉडल तैयार होता है जिसमें ऑसिफिकेशन के बाद हमें इस तरीके की चीजें देखने को मिलती है। तो ये इंडोकॉन्ड्रल ऑसिफिकेशन का पैटर्न है जिसमें पहले तो कार्टिलेजिनस मॉडल तैयार हुआ, उसके आसपास कैपिलरीज डेवलप होती हैं और आप देखेंगे यहां पर कार्टिलेज के इस मॉडल पर बाद में चल करके ऑसिफिकेशन होता है। ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है, सिर्फ इनके एग्जाम्पल और इसके बेसिक पैटर्न को याद रखना है। तो बोथ टाइप्स मिक्स्ड दोनों ही पैटर्न को दर्शाते हैं। अब इसके बाद हम थोड़ा सा टेंडन और लिगामेंट्स के कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे। तो याद रखिएगा बी बी या फिर ऑर्गन टू ऑर्गन कनेक्शन बनाने के लिए डेंस कनेक्टिव टिश्यू का बना हुआ लिगामेंट्स होता है। तो बोन्स टू बोन या ऑर्गन टू ऑर्गन कनेक्शन बनाने के लिए लिगामेंट्स होते हैं। आप देख सकते हैं डेंस कनेक्टिव टिश्यू के बने हुए स्ट्रक्चर्स जो ऑर्गन टू ऑर्गन को कनेक्ट करने के लिए हमारे बॉडी में पाए जाते हैं, वो लिगामेंट्स कहलाते हैं। Ligaments bone to bone connectivity बनाने में भी मदद करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, बोन्स के बीच में डेंस कनेक्टिव टिश्यू का ये स्ट्रक्चर रोप लाइक स्ट्रक्चर है जो कि इनको कनेक्ट कर रहा है। इसके अपोजिट टेंडन की जब हम बात करते हैं तो टेंडन रोप लाइक स्ट्रक्चर है, ये भी डेंस कनेक्टिव टिश्यू का बना हुआ होता है। ये मसल्स को बोन से कनेक्ट होने में मदद करता है। कैसे याद रखेंगे? इसको याद रखने का तरीका है TMB, tendon muscle to bone connectivity बनाता है। तो टेंडन क्या करता है? ये मसल टू बोन कनेक्शन बनाने में मदद करता है। इसके बाद हम एक खास किस्म के बोन के बारे में पढ़ने वाले हैं, सिसामॉइड बोन के बारे में। सिसामॉइड बोन ये एक खास किस्म की बोन होती है जो टेंडन ऑफ मसल्स के भीतर डेवलप होती है। तो आप देखेंगे ये खास किस्म की बोन जो कि टेंडन ऑफ मसल के भीतर डेवलप होती है और ये पेरिऑस्टियम से कवर्ड नहीं होती है। ये किसी भी टेंडन से डेवलप हो सकती है, ये स्मॉल हो सकती है, ये बड़ी हो सकती है, इसके साइज कुछ भी हो सकते हैं, इसकी संख्या भी फिक्स्ड नहीं होती है। लेकिन यहाँ पर हमारे बॉडी में सिसामॉइड बोन चार ऐसे हैं जिनको नाम दिया गया है, याद रखिएगा। वैसे तो ये, अ, कहीं पर भी हो सकते हैं, छोटे हो सकते हैं, बड़े हो सकते हैं, इनके चारों ओर पेरियोस्टियम की कवरिंग नहीं होती है। ये हमारे बॉडी के किसी भी टेंडन में ये डेवलप हो सकते हैं, ये, अ, कहीं पर भी हो सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा कि चार पेयर ऐसे हैं सिसामॉइड बोन के जिनके नाम दिए गए हैं। याद रखने वाली बात है कि ये किसी भी टेंडन, हमारी बॉडी के किसी भी टेंडन में ये प्रेजेंट हो सकते हैं, लेकिन ये यूजुअली हैंड और फीट्स के टेंडन में ये पाए जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पटेला, ये भी एक, अ, सिसामॉइड बोन है, इसके बारे में हम जानते हैं। मैंने आपको बताया है कि sesamoid bone usually small tendons of hands और फीट्स में ये डेवलप होते हैं। चलिए अब हम उन पिसिफॉर्म, अ, सॉरी, उन सिसामॉइड बोन्स के बारे में बात कर लेते हैं जिनका नाम दिया गया है। जैसे पटेला हो गया, पिसीफॉर्म हो गया, फैबेला हो गया, राइडर्स हो गए, तो इनके बारे में अब हम बात कर लें। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि यही ऐसे सिसामॉइड बोन है कुछ खास जिनके नाम दिए गए हैं, बाकी के नाम नहीं हैं। तो पटेला की बात हम करेंगे। सिसामॉइड बोन में पटेला ये आ, कैसे होते हैं, कहाँ बनते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। पिसीफॉर्म बोन के बारे में बात करेंगे, फैबेला के बारे में बात करेंगे, राइडर्स के बारे में बात करेंगे। एक बार इन सारी चीजों को रिकॉल कर लें। ये टेंडन ऑफ मसल्स में डेवलप होते हैं, ये पेरियोस्टियम के द्वारा कवर्ड नहीं होते, ये बात मैंने आपको बताया है। ये सीड लाइक बहुत छोटे से होते हैं, ये स्मॉल होते हैं, कई बार ये बड़े भी होते हैं, जैसे पटेला की बात करें, ये हमारी बॉडी के किसी भी टेंडन में डेवलप हो सकते हैं, लेकिन यूजुअली ये टेंडन ऑफ हैंड्स और फीट में डेवलप होते हैं। इसको मैंने आपको जस्टिफाई किया। इनकी संख्या फिक्स्ड नहीं होती है बॉडी में, यूजुअली ये आ, नाम नहीं होता इनका, लेकिन हमारी बॉडी में four pairs of sesamoid bones ऐसे हैं जिनको नाम दिया जा सकता है। क्या नाम है इसके बारे में भी मैंने आपको बताया है। तो चलिए हम उन्हीं की स्टडी से यहाँ पर अपना कॉन्सेप्ट स्टार्ट करते हैं पटेला के बारे में। पटेला क्वाड्रिसेप्स फेमोरिस मसल के टेंडन में डेवलप होता है। इस बात को यहाँ पर आप देखिए और इसको आप समझ सकते हैं, ये खास किस्म का सिसामॉइड बोन है जिसके बारे में हम जानते हैं ये नी कैप के रूप में जाना जाता है। और ये डेवलप कैसे हुआ? ये डेवलप होता है tendons of quadriceps femoris muscle के भीतर। इस बात को याद रखिएगा, ये सीधे तौर पर क्वेश्चन बनता है क्वाड्रिसेप्स फिमोरिस मसल के टेंडन में। इसके बाद हम बात करते हैं pisiform. Pisiform bone flexor carpi ulnaris के टेंडन के भीतर डेवलप होता है। तो आप देखिए, ये है फ्लेक्सर कार्पाई अल्नारिस का टेंडन जिसके भीतर पिसीफॉर्म बोन डेवलप होता है। पिसीफॉर्म बोन को इंडिविजुअली आप यहां पर अप्रिशिएट कर सकते हैं, देख सकते हैं। यहां पर कार्पल बोन्स में देख सकते हैं रेडियस अल्ना के साथ यहां पर पिसीफॉर्म का एग्जैक्ट लोकेशन कहां पर होगा और ये किस मसल के टेंडन में डेवलप होता है, इसको भी यहां पर देखा जा सकता है। वो मसल याद रखिएगा फ्लेक्सर कार्पाई अल्नारिस होती है। ये आ, याद रखना है कि ये tendon of flexor carpi ulnaris में डेवलप होता है। फेबुला इस इमेज में हम देख सकते हैं गैस्ट्रोनीमियस मसल के ओरिजिन के दो हेड्स को। यहां पर देखिए एक लेटरल हेड है और एक मीडियल हेड है। याद रखना होगा यहां पर जो लेटरल हेड होता है वहीं पर फेबुला डेवलप होता है। आप यहां पर देखिए लेटरल हेड जिसमें फैबेला आप देख सकते हैं। एक्सरे में ये काफ़ी क्लियरली नज़र आ रहा है। इस चीज़ को हम यहाँ पर अप्रिशिएट कर सकते हैं। ये फिबुला के साइड में है, ऐसे भी आप कह सकते हैं फैबेला है। फैबेला है क्या, कहाँ पर डेवलप होता है? तो ये गैस्ट्रोनेमियस मसल के लेटरल हेड साइड में टेंडन में ये डेवलप होता है। ये कई मामलों में प्रेजेंट भी हो सकता है, कई बार ये अब्सेंट भी हो सकता है। एक और इमेज को जूम करके हम देखने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर देखिए गैस्ट्रोनीमियस जो मसल है उसके लेटरल हेड पर ये बोन पाई जाती है। फैबेला क्या है, ये प्रेजेंट होगी हर बार, तो इस बात को समझ लीजिए, हो भी सकती नहीं भी हो सकती है। कहां पर डेवलप होती है ये याद रखना जरूरी है। तो ये lateral head of gastrocnemius muscle के टेंडन में डेवलप होती है। राइडर्स बोन, राइडर्स बोन ये मीडियल कंपार्टमेंट ऑफ थाई में पाए जाने वाली एक मसल एडक्टर लॉन्गस के टेंडन के भीतर डेवलप होता है। तो आप इस चीज को जब इमेज को जूम करेंगे तब हम समझ पाएंगे मीडियल कंपार्टमेंट ऑफ थाई में आप यहां पर देखिए एक खास मसल होती है एरेक्टर लॉन्गस, उसके भीतर डेवलप होता है। तो ये एरेक्टर लॉन्गस के टेंडन के भीतर डेवलप होने वाला बोन राइडर्स बोन है, जो प्रेजेंट भी हो सकता है, अब्सेंट भी हो सकता है। और इसकी प्रेजेंस कहां पर होती है, किसके टेंडन में होती है, इसको याद रखिएगा। Found in the tendon of adductor longus muscle, जो कि मीडियल कंपार्टमेंट ऑफ थाई की एक मसल है। मीडियल कंपार्टमेंट ऑफ थाई को हम आगे डिस्कस करेंगे, उसी की एक मसल है जिसमें ये पाया जाता है। एक बात याद रखिएगा कि हमारी बॉडी में मैक्सिमम लॉन्ग बोन्स कार्टिलेजेस में डेवलप होते हैं, यानी वो कार्टिलेजेस के भीतर डेवलप होते हैं। क्लेविकल को छोड़ दिया जाए तो क्लेविकल एक खास किस्म की लॉन्ग बोन है जो कि मेम्ब्रेनस डेवलपमेंट शो करती है। तो इसके बारे में थोड़ा सा हमें याद रखना होगा। क्लेविकल को लॉन्ग बोन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी ब्रेथ लेंथ से ज्यादा बड़ी होती है। सिर्फ इस बात पर हमने ओल्डर क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग लॉन्ग बोन इसको माना, जो कि यही मानता है कि लंबाई और चौड़ाई के रेशियो के आधार पर। यहां पर जब डेवलपमेंटल बेसिस पर देखते हैं तो ये लॉन्ग बोन के पैटर्न को फॉलो नहीं करता है। जहां बाकी सारे लॉन्ग बोन्स कार्टिलेजेस के भीतर डेवलप होते हैं, यह मेम्ब्रेनस डेवलपमेंट शो करता है। इसके बाद हम कुछ स्पेसिफिक लॉन्ग बोन्स के डेवलपमेंट्स को हम समझने का कोशिश करेंगे। हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि लॉन्ग बोन्स कैसे डेवलप होते हैं, इसमें कौन-कौन सी स्टेजेस आती हैं, तो उसको हम समझने की कोशिश करेंगे। तो याद रखिएगा, कार्टिलेजिनस मॉडल एम्ब्रियोनिक स्टेज में बनता है, जिसमें ऑसिफिकेशन के बाद धीरे-धीरे करके लॉन्ग बोन्स का प्रॉपर मैच्योरेशन होता है। तो एक लॉन्ग बोन्स में हमें पता है एपिफाइसिस होता है, मेटाफाइसिस और डायाफाइसिस जैसे पार्ट्स होते हैं। इसी तरीके का एक कार्टिलेजिनस मॉडल डेवलप होता है जिससे ये ग्रो करके प्रॉपर अपने शेप में पहुंचता है। आप देखेंगे एडल्ट्स के लॉन्ग बोन में ये पार्ट्स मैच्योर होकर के अपर एंड शाफ्ट और यहाँ पर लोअर एंड्स के रूप में नजर आते हैं। यहीं पर जब ये ब्रो, जब ये बोन ग्रो करते हैं तो उसके सेंटर कैसे हैं, इसके आधार पर भी हमें ध्यान रखना होता है। अक्सर हम बोन्स को जब डिफाइन करते हैं तो उसमें हम प्राइमरी सेंटर की बात करते हैं, सेकेंडरी सेंटर की बात करते हैं, तो उसके कॉन्सेप्ट को भी हम यहीं पर डिस्कस करेंगे। तो याद रखिएगा कि सबसे पहले कार्टिलेज के भीतर एक सेंटर डेवलप होता है जिसको हम प्राइमरी सेंटर ऑफ ऑसिफिकेशन कहते हैं। इस इमेज में हम देख सकते हैं पहले हाइलाइन कार्टिलेज का एक मॉडल तैयार हुआ जिसमें धीरे धीरे करके एक प्राइमरी ऑसिफिकेशन सेंटर डेवलप हुआ। ये प्राइमरी ऑसिफिकेशन सेंटर बर्थ से पहले ही डेवलप हो जाता है और ये आमतौर पर सिंगल होता है। इसके बाद ये ग्रो करता जाता है और इसमें आप देखेंगे ब्लड की सप्लाई भी मिलने लगती है। यहाँ पर धीरे धीरे करके कार्टिलेज की जगह पर बोन्स बनने शुरू हो जाते हैं, एक मेडुलरी कैविटी भी बननी शुरू हो जाती है और यहाँ पर न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई देने के लिए आर्टरीज और वेन्स पहुंच जाते हैं। इसी दौरान कुछ सेकेंडरी सेंटर्स भी डेवलप होते हैं। सेकेंडरी सेंटर ये आफ्टर बर्थ डेवलप होते हैं और ये यूजुअली मल्टीपल होते हैं। इस बात को हम देख सकते हैं। आप क्लियर तौर पर देखें कि अगर ये ऊपर के साइड में इस लॉन्ग बोन में है तो नीचे भी हो सकता है। तो secondary ossification centre after birth develop होता है और इसके बाद डेवलपमेंटल प्रोसेस में धीरे धीरे करके कॉम्पैक्ट बोन डेवलप हो जाता है। इसमें आप देख रहे हैं ये इसके जो भी डिफरेंट पार्ट्स हैं, एपिफाइसिस, मेटाफाइसिस और डायफाइसिस के पार्ट्स, वो प्रॉपर मैच्योरिटी के दौरान ये नजर आते हैं अपर एंड, लोअर एंड और शाफ्ट के रूप में। तो अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा? हम लोगों ने पढ़ा एक प्राइमरी सेंटर डेवलप हुआ जो बिफोर बर्थ डेवलप होता है। ये हाइलाइन कार्टिलेज के बने हुए इस मॉडल के भीतर डेवलप हुआ और ये धीरे धीरे करके डायफाइसिस के साइड में ये बढ़ता चला जाता है और यही आगे चल करके शाफ्ट में कन्वर्ट होता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं डायफाइसिस के रीजन में ये डेवलप हुआ था, इमेज में मैंने दिखाया था, और ये जब फुल्ली मैच्योर हो जाता है तो इसी पार्ट्स को हम शाफ्ट के रूप में कहते हैं। ऊपर का जो हिस्सा है जिसे हम एपिफाइसिस और नीचे के साइड में जो एपिफाइसिस होते हैं उसे हम क्रमशः अपर एंड और लोअर एंड कहते हैं। तो ये सारे टर्म्स हमें पता होने चाहिए। Primary centre before birth develop होता है, ये आमतौर पर सिंगल होता है, हालाँकि इसका एक एक्सेप्शन है क्लेविकल, जहाँ पर दो प्राइमरी सेंटर होते हैं। इसके बाद सेकेंडरी सेंटर ऑफ ऑसिफिकेशन की जब बात किया मैंने तो आपको बताया कि वो जन्म के बाद डेवलप होता है और वो यूजुअली मल्टीपल होते हैं, एक से ज्यादा होते हैं। इसको बात को भी मैंने इमेज में जस्टिफाई करने का प्रयास किया है, इसलिए आपको अच्छी तरीके से पता होना चाहिए कि ये secondary centre of ossification epiphysis के साइड में होता है। यहां पर देख सकते हैं एक से ज्यादा डेवलप होगा, एक ऊपर और एक नीचे। आप यहां पर क्लियरली समझ सकते हैं कि ये सेकेंडरी ऑसिफिकेशन सेंटर को भी अपनी खुद की ब्लड सप्लाई दी जाती है। प्राइमरी सेंटर को अपनी ब्लड की सप्लाई मिली थी जिसके कारण वो ग्रो किया। इसी तरीके से एपिफिशियल एंड पर आप देखेंगे यहां पर भी इसको ब्लड की सप्लाई दी जाती है। यहां पर आपको याद रखना होगा क्लेविकल के मामले में जब हम सेकेंडरी ऑसिफिकेशन सेंटर की बात करते हैं तो वो क्लेविकल के एग्जाम्पल में सेकेंडरी ऑसिफिकेशन सेंटर केवल एक होता है। आमतौर पर multiple secondary centre of ossification होते हैं। एक बात याद रखिएगा, मैंने आपको बताया था, इमेज में दिखाया भी है, secondary centre of ossification long bone में कहां डेवलप हुआ था? एपिफाइसिस में, जबकि प्राइमरी सेंटर कहां डेवलप हुआ था? डायाफाइसिस वाले हिस्से में, जो कि आगे चल करके शाफ्ट में बदल जाएगा। ये प्राइमरी सेंटर डायाफाइसिस में डेवलप हुआ, जब ये मैच्योर हो जाएगा तो ये शाफ्ट के रूप में नजर आता है, सेकेंडरी सेंटर एपिफाइसिस के रूप में, और ये अपर और लोअर एंड के रूप में दिखेगा। इसका नाम मैच्योर होने पर हम अपर और लोअर एंड के रूप में देते हैं। मैंने जो क्लेविकल का एक्सेप्शन बताया उसको आप अक्सर पढ़ते भी होंगे, याद भी रखना है। क्लेविकल का प्राइमरी सेंटर दो, सेकेंडरी सेंटर वन होता है। ये काफी मामलों में ये एक्सेप्शन शो करता है। मैंने आपको बताया था ना, ये मेम्ब्रेनस बोन है, ये पहला ऐसा लॉन्ग बोन है जो कि मेम्ब्रेन्स में डेवलप होता है, तो इसका मेम्ब्रेनस डेवलपमेंट देखा गया है। इसके बाद हम मेटाफाइसिस के साइड को थोड़ा सा समझ लें। मेटाफाइसिस मैंने बताया था ना, ये मेटाफाइसिस का जो साइट होता है एपिफाइसिस और डायफाइसिस के बीच में, यहां पर हेयर पिन आर्टरी पाई जाती है। इस इमेज में हम देख सकते हैं हेयर पिन लाइक कैपिलरीज को यहां पर आप अप्रिशिएट कर सकते हैं। यहां पर देखिए ये एंड आर्टरीज होती हैं और इसलिए कोई भी इंफेक्शन यहां तक आया तो वो यहीं पर रुका रहता है। इसी वजह से ऑस्टियोमाइलाइटिस की जो समस्या होती है उसका एसोसिएशन मेटाफाइसिस से होता है। मेटाफाइसिस से इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर एंड आर्टरीज पाई जाती हैं, hair pin loop like arteries पाई जाती हैं और ये हेयर पिन जो आर्टरीज हैं ये एंड आर्टरीज होती हैं। यहाँ पर स्टेसिस होने का चांसेस होता है। अगर कोई भी एनास्टोमोसिस नहीं है तो आप सीधे तौर पर समझ सकते हैं कि कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म यहाँ पर पहुंचा तो यहाँ पर रुका रहेगा, उसकी स्टेसिस हो सकती है और बॉडी की डिफेंस मैकेनिज्म यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाती है। इसके कारण माइक्रो ऑर्गेनिज्म यहाँ पहुंच गए तो वो मल्टीप्लाई करते रहेंगे, उनको यहाँ पर मल्टीप्लाई करने का मौका मिलेगा। एनास्टोमोसिस नहीं है इसलिए आसपास का कोई कनेक्शन न हो पाने के कारण हमारे बॉडी की डिफेंस मैकेनिज्म अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाती है। इसके कारण आप देखेंगे ऑस्टियोमाइलाइटिस के होने के चांसेस बच्चों में मेटाफाइ मेटाफाइशियल रीजन में देखा गया है। ये एक अप्लाइड कॉन्सेप्ट है जो हेयर पिन आर्टरीज से जुड़ी हुई होती है। बच्चों में ऑस्टियोमाइलाइटिस की प्रॉब्लम कहां पर होती है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इसलिए हमने आर्थोपेडिक्स का भी एक टॉपिक यहां पर कवर कर लिया है। आप देखेंगे कि ये मेटाफाइसिस जैसे स्ट्रक्चर्स एडल्ट्स में डिसअपियर हो जाती है, इसलिए ऑस्टियोमाइलाइटिस के बच्चों में होने के चांसेस मेटाफिशियल रीजन में देखे गए हैं। याद रखिएगा, अधिकतर टेंडन्स मेटाफाइसिस पर अटैच्ड होते हैं और इसी वजह से most common site of fracture बच्चों में मेटाफाइसिस के हिस्से में भी देखा जाता है। तो यहां पर देखिएगा, फ्रैक्चर इन द चिल्ड्रन जब कभी भी होगा तो मेटाफिशियल रीजन में होता है। मेटाफिशियल रीजन में क्यों फ्रैक्चर होने के चांसेस ज्यादा होते हैं, इसको इस तरीके से भी समझा जा सकता है कि अधिकतर टेंडन्स मेटाफाइसिस पर ही अटैच्ड होते हैं और बच्चों में यही कॉमन साइट है। एडल्ट्स में ये डिसअपियर हो जाता है।